हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है DrKtv पर। मैं हूं आपका दोस्त dr.Kanhaiya, Bikaner Rajasthan से, साइकेट्रिस्ट, मनोचिकित्सक, काउंसलर, सेक्सोलॉजिस्ट और डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को जो साइंटिफिक वे किस तरह से पेनिस का साइज इंक्रीज होता है, लिंग का साइज बढ़ता है, जो मेल ऑर्गन है, जो मेल ऑर्गन है उसका साइज किस तरह से बढ़ता है, उसकी पूरी साइंटिफिक मैकेनिज्म मैं आप सभी को एक्सप्लेन करने वाला हूं कि जब पेनिस शिथिल अवस्था में होता है तो इस शिथिल अवस्था से वो कैसे इरेक्ट वाली पोजीशन में जाता है, कैसे तनाव वाली अवस्था में जाता है, कैसे उसका साइज बढ़ जाता है। इस पूरी मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करने वाला हूं। अगर आप इस चीज को पूरी तरीके से समझना चाहते हैं तो इस पूरे वीडियो को एंड तक देखिए। दोस्तों, जो पेनिस होता है, पेनिस की स्ट्रक्चर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं। पेनिस की स्ट्रक्चर क्या होती है। पेनिस एक लंबी शाफ्ट जैसी स्ट्रक्चर होती है। इस शाफ्ट के अंदर ये तो जो है पेनिस का शाफ्ट होता है, और ये जो होता है इसको ग्लांस पेनिस बोलते हैं, इसको बोलते हैं जीपी। आप सिंपल सा याद रख लीजिए, ग्लांस पेनिस। और ये हमारी जो होती है यूरेथ्रल ओपनिंग होती है, जहां से यूरिन और सीमन जो है वो बाहर निकलता है, यहां से पेशाब और जो वीर्य है वो बाहर निकलता है। दोस्तों, पेनिस के अंदर क्या होता है, पेनिस के अंदर दो पाइप होती है, एक जोड़ी पाइप होती है, स्पेशल पाइप्स होती है जिनको कॉर्पोरा कैवर्नोसा बोलते हैं। अगर आपको ये याद नहीं हो रहा तो कोई दिक्कत नहीं, आप तो बस इतना समझ लीजिए कि दो पाइप होते हैं, एक जोड़ी पाइप होती है जिसको क्या बोलते हैं, कॉर्पोरा कैवर्नोसा बोलते हैं। इनका बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है पेनिस के साइज को बड़ा करने में। कैसे? जब भी बाहर से जो ब्लड वेसल्स है, उन ब्लड वेसल से इस कॉर्पोरा कैवर्नोसा के अंदर ब्लड एंटर होता है, जो रक्त है वो रक्त जब इसके अंदर एंटर होता है, इस पाइप के अंदर एंटर होता है, तो इस पाइप का साइज बढ़ता है। दरअसल इसके अंदर क्या होता है, छोटे-छोटे ब्लड के पॉकेट्स होते हैं। जैसे ही ब्लड उन पॉकेट्स के अंदर आता है, इन पॉकेट्स का साइज बढ़ता है, पाइप का साइज बढ़ता है, और जैसे ही पाइप का साइज बढ़ता है तो पेनिस का साइज भी बढ़ने लग जाता है। तो पेनिस शिथिल अवस्था से इरेक्ट अवस्था में आने लग जाता है। जो पेनिस का जो नॉर्मल इरेक्ट अवस्था में जो साइज होता है फाइव टू सिक्स इंचेस, वो इंचेस वाला जो साइज है वो हो जाता है। और वो कैसे होता है, क्यों? क्योंकि इस पाइप के अंदर ये दो जोड़ी पाइप होता है, एक और पाइप होता है जिसके अंदर यूरेथ्रा होता है, उसको कॉर्पस स्पॉन्जियोसम बोलते हैं। अपन बस इसको समझ रहे हैं कि इरेक्ट कैसे होता है। दोस्तों, इरेक्शन के अंदर ये जो कॉर्पोरा कैवर्नोसा है, ये जो दो पाइप है, इन पाइप के अंदर जब ब्लड एंटर होता है, जैसे ही ब्लड एंटर होएगा तो आपको पता है कोई भी खाली पाइप है, एकदम सिकुड़ा हुआ है, उसके अंदर पानी, जैसे पानी का पाइप होता है उसमें जब पानी नहीं होता तो एकदम पिचका हुआ रहता है। जैसे उस पाइप के अंदर पानी भरना शुरू होता है, पानी जाना शुरू होता है, पाइप का साइज फूल जाता है। उसी तरीके से पेनिस के अंदर भी ये दो पाइप होते हैं, उन पाइप के अंदर जैसे ही ब्लड एंटर होता है, ब्लड एंटर होते ही इन पाइप का साइज बढ़ने लग जाता है, और जैसे ही पाइप का साइज बढ़ता है पेनिस का साइज भी बढ़ने लग जाता है। अब यहां पर ये ब्लड एंटर क्यों होता है, किस तरीके से होता है, वो मैकेनिज्म क्या है? दोस्तों, ये जो पाइप होते हैं, इन पाइप के चारों तरफ कुछ मसल्स होती है, कुछ मांसपेशियां होती है, स्मूथ मसल्स बोलते हैं उनको। सामान्यतः ये जो मसल्स है वो कॉन्ट्रैक्टेड फेज में रहती है। कॉन्ट्रैक्टेड फेज में रहती है मतलब जो पाइप है उस पाइप को बाहर से दबाया हुआ रहता है, तो पाइप पिचका हुआ रहता है। जैसे ये मसल्स रिलैक्स होती है, रिलैक्स होती है वो पाइप के बीच, जैसे ये रिलैक्स होती है तो पाइप है वो खुलने लग जाता है। जैसे ही पाइप खुलता है तो उस पाइप के अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है। जैसे ये मसल्स रिलैक्स होना स्टार्ट होती है, जैसे मान लो कि कोई पाइप है, उस पाइप को ऐसे दबा रखा है, तो दबा रखा है तो उसके अंदर कुछ भी एंटर नहीं होगा। जैसे ही ये सराउंडिंग वाली स्ट्रक्चर जो है वो ढीली पड़ेगी तो ये पाइप भी खुलेगा, खुलेगा तो अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होगा, मतलब बाहर से किसी चीज को वो अपने अंदर खींचेगा। तो ये जो ब्लड वेसल्स के अंदर जो ब्लड है वो ब्लड इसके अंदर एंटर होना शुरू होता है। क्यों? क्योंकि ये मसल्स रिलैक्स होना स्टार्ट हो जाती है। जैसे ही मसल्स रिलैक्स होती है ब्लड इनके अंदर एंटर होने लग जाता है। जैसे ही ब्लड एंटर होता है साइज बढ़ने लग जाता है। अच्छा, ये मसल्स रिलैक्स क्यों होती है, इसको भी समझने की जरूरत है। ये एक केमिकल होता है जिसको नाइट्रिक ऑक्साइड बोलते हैं, उसको नाइट्रिक ऑक्साइड बोलते हैं। जो नाइट्रिक ऑक्साइड है, जैसे ये नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है ये मसल्स रिलैक्स होने लग जाती है। जैसे ही नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है मसल्स रिलैक्स होने लग जाती है। जो सेक्स टैबलेट्स जो यूज करते हैं पेनिस के साइज को बढ़ाने के लिए या इरेक्शन को लाने के लिए, वो जनरली इसी मैकेनिज्म के ऊपर वर्क करती है। वो भी नाइट्रिक ऑक्साइड को बढ़ा देती है जिससे मसल्स रिलैक्स होती है और पेनिस के अंदर ब्लड एंटर होता है और ब्लड होके जो पेनिस का साइज है वो बढ़ जाता है। अब ये नाइट्रिक ऑक्साइड कहां से रिलीज होता है? ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है ये एक नर्वस सिस्टम होता है जिसको अपन बोलते हैं ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम। इसका जो रिलीज है वो मेनली ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम के कंट्रोल में होता है। जो एएनएस में भी जो मुख्यतः जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है, पीएसएनएस, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम। आप तो बस इतना याद कर लीजिए कि ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है ये नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज करता है। जैसे ही नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है मसल्स है वो रिलैक्स होने लगती है, पाइप के अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है, ब्लड एंटर होता है और पेनिस का साइज बढ़ जाता है। अब ये जो आपका एएनएस है, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है, ये ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम ये कनेक्टेड होता है हमारे लिम्बिक सिस्टम से। जो आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम ये कहां से स्टिमुलेट होता है? ये स्टिमुलेट होता है हमारे लिम्बिक सिस्टम से। जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है, जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, ये कनेक्टेड होता है लिम्बिक सिस्टम से। अब ये लिम्बिक सिस्टम क्या है दोस्तों? लिम्बिक सिस्टम जो होता है वो हमारे अंदर इमोशनल ब्रेन है। इमोशनल ब्रेन हमारे अंदर जितनी भी तरह की भावनाएं आती है, जितनी भी तरह की फीलिंग्स होती है, अच्छी वाली फीलिंग्स, बुरी वाली फीलिंग्स, पॉजिटिव वाली फीलिंग्स, नेगेटिव वाली फीलिंग्स, हंसी वाली फीलिंग्स, रोने वाली फीलिंग्स, सेक्स वाली फीलिंग्स, जो भी सेक्सुअल डिजायर्स जो डेवलप होती है, सेक्स वाली फीलिंग्स जो आती है, वो सारी फीलिंग्स हमारे इस लिम्बिक सिस्टम के अंदर क्रिएट होती है। ये जो लिम्बिक सिस्टम है ये क्या होता है, हमारा इमोशनल ब्रेन होता है। या मैं यूं कह सकता हूं, कई बार हम ये लाइन यूज करते हैं ना, मैं तो दिल से सोचता हूं, ये दिल तो ब्लड पंप करता है। सोचने का जो फीलिंग्स वाला जो दिल होता है ना, वो तो आपका यही है लिम्बिक सिस्टम। ये कहां पर होता है, मैं थोड़ा सा आपको ज्यादा नहीं बताने वाला, थोड़ा सा आप समझिएगा कि हमारा जो ब्रेन होता है उसके चार लोब होते हैं। आगे वाला जो होता है वो फ्रंटल होता है, ये तो है आपका फ्रंटल वाला पार्ट, ये वाला होता है टेम्पोरल वाला पार्ट, इधर वाला ये आपका टेम्पोरल वाला पार्ट, पीछे वाला आपका ऑक्सीपिटल, और ये होता है पैराइटल। ये जो टेम्पोरल वाले जो लोब होते हैं ना, इन्हीं लोब्स के अंदर, हमारे ब्रेन के जो इन्हीं लोब्स के अंदर ये आपका लिम्बिक सिस्टम होता है। जो आपका इमोशनल भावनाओं वाला जो ब्रेन है वो सारा आपके किसके अंदर होता है, इन टेम्पोरल लोब्स के अंदर होता है। अब इसमें भावनाएं क्यों पैदा होती है, ये भी समझने की बात है। इसमें भावनाएं पैदा होती है, हमारा जो लॉजिकल ब्रेन होता है, हमारा जो लॉजिकल ब्रेन होता है, ये लॉजिकल ब्रेन कौन सा है दोस्तों, जो आपका ये फ्रंटल कॉर्टेक्स है, ये जो आपके आगे वाला जो हिस्सा होता है आपके ब्रेन के, ब्रेन के आगे वाले हिस्से में एक आगे वाला जो पार्ट होता है फ्रंटल बोलते हैं। ब्रेन का जो आगे वाला जो ये हिस्सा है इसको फ्रंटल बोलते हैं। और इस फ्रंटल के थोड़ा सा आगे, फ्रंटल का जो आगे वाला पार्ट है, इस पार्ट को बोलते हैं प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स। यही एक्चुअल में हमारा लॉजिकल ब्रेन है। लॉजिकल ब्रेन क्यों बोला, क्योंकि इसके अंदर सारा एनालिसिस क्रिएट होता है, सारी तरह के थॉट्स पैदा होते हैं। यही जो लॉजिकल ब्रेन है इसी के अंदर विचार पैदा होते हैं, इसी के अंदर विचार पैदा होते हैं। जैसे थॉट्स पैदा होते हैं, वो जो सेक्सुअल थॉट्स है, सेक्सुअल थॉट्स जैसे ही आपके लिम्बिक सिस्टम में ट्रांसमिट होते हैं, सेक्सुअल थॉट्स जैसे ही लिम्बिक सिस्टम में ट्रांसमिट होते हैं तो लिम्बिक सिस्टम के अंदर सेक्स वाली फीलिंग्स क्रिएट होती है। जैसे लिम्बिक सिस्टम में सेक्स वाली फीलिंग्स क्रिएट होती है, संभोग की फीलिंग्स क्रिएट होती है, अपोजिट जेंडर के प्रति आपका एएनएस स्टिमुलेट होता है, जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है वो स्टिमुलेट होता है, नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होता है, जो स्मूथ मसल्स है वो रिलैक्स होना स्टार्ट होती है, जो आपका कॉर्पोरा कैवर्नोसा है उसके अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है और ब्लड उसके अंदर एंटर होने लग जाता है। जो इसके आसपास जो आर्टरीज होती है उन आर्टरीज से इसके अंदर ब्लड एंटर होने लग जाता है। जैसे ही ब्लड एंटर होता है साइज बढ़ता है, पेनिस का साइज बड़ा हो जाता है। तो ये पूरी मैकेनिज्म है। अच्छा, यहां पर ये जो थॉट्स कैसे पैदा होते हैं, ये मैंने आपको बताया था कि हमारे आसपास जो भी वातावरण है, हमारे आसपास जो भी वातावरण है, वातावरण से इंफॉर्मेशंस हमारे ब्रेन में जाती है। कौन सी इंफॉर्मेशन? जब हम किसी अपोजिट जेंडर वाले व्यक्ति को देखते हैं या फिर कहीं पर हम सेक्सुअल कंटेंट देखते हैं, कहीं सेक्सुअल कंटेंट सुन लेते हैं, या कोई भी अपोजिट जेंडर वाला हमें टच करता है या हमारे जेनाइटल पार्ट्स को टच करता है, तो ये जो इंफॉर्मेशन है, ये जो सारी सूचनाएं हैं, ये फाइव सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू, फाइव सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू। फाइव सेंसरी ऑर्गन्स कौन से? आंखें, कान, नाक, जीभ और हमारी स्किन, ये त्वचा। इन सेंसरी ऑर्गन्स के थ्रू ये इंफॉर्मेशंस जो हमारा सोमेटोसेंसरी एरिया होता है उस सोमेटोसेंसरी एरिया से होते हुए हमारे इस लॉजिकल ब्रेन में जाती है। लॉजिकल ब्रेन इन सारी इंफॉर्मेशंस को एनालाइज करता है और इस एनालिसिस के अकॉर्डिंग उसके अंदर थॉट्स क्रिएट होते हैं। जैसे ही आसपास सेक्सुअल जो सिचुएशंस क्रिएट होती है उन सेक्सुअल सिचुएशंस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेक्सुअल थॉट्स क्रिएट होते हैं। कई बार आसपास का जो एनवायरनमेंट है उस एनवायरनमेंट के बगैर भी इस तरह की चीजें क्रिएट हो जाती है। जैसे जो फैंटेसीज होती है, बहुत सारे लोग जो फैंटेसीज क्रिएट करते हैं आंखें बंद करके जो सोचते हैं, जो फैंटेसीज क्रिएट होती है, वो फैंटेसीज कहां से क्रिएट होती है? हमारे ब्रेन के अंदर एक मेमोरी सेंटर होता है। हमारे ब्रेन के अंदर एक मेमोरी सेंटर होता है, याददाश्त का केंद्र होता है, जिसको हिप्पोकैम्पस बोलते हैं। ये हिप्पोकैम्पस भी आपके इस टेम्पोरल लोब में ही होता है। जो हिप्पोकैम्पस है वो इस लिम्बिक सिस्टम का एक पार्ट होता है। मेमोरी सेंटर जो होता है उसके अंदर सारी तरह की यादें केंद्रित है, सब तरह की इमेजेस केंद्रित है, चाहे वो सेक्सुअल हो, नॉन सेक्सुअल हो, किसी भी तरह की सारी इमेजेस उसके अंदर केंद्रित है। जब भी हम फैंटेसीज क्रिएट करते हैं, इमेजिनेशन करते हैं, तो इमेजिनेशन करते हैं तो ये इमेजेस हमारे लॉजिकल ब्रेन में आने लग जाती है। जैसे ही सेक्सुअल जो इमेजेस आती है, सेक्सुअल एक्ट की इमेजेस आती है, तो हमारे अंदर सेक्सुअल थॉट्स क्रिएट होते हैं। और जैसे सेक्सुअल थॉट्स क्रिएट होते हैं तो ये सेक्सुअल थॉट्स हमारे लिम्बिक सिस्टम में जाते हैं, जहां पर हमारे अंदर सेक्स की डिजायर्स डेवलप होती है, सेक्स की इच्छा डेवलप होती है, सेक्सुअल फीलिंग्स क्रिएट होती है। और ये सेक्सुअल फीलिंग्स आपके पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करती है और ये आपके अंदर नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज करता है। नाइट्रिक ऑक्साइड है वो स्मूथ मसल्स को रिलैक्स करता है। जो पाइप है उसके अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है, उसके अंदर ब्लड एंटर होता है और वो पेनिस का साइज बड़ा हो जाता है। तो ये पूरी प्रॉपर मैकेनिज्म है, पूरी प्रॉपर मैकेनिज्म है। जब भी आप किसी को देखते हो या कोई आपको टच करता है या कोई आपको सेक्सुअल जो चीजें हैं वो आपको सुनने को मिलती है, या सेक्सुअल कोई भी कहीं पे भी आपको अच्छी स्मेल आ रही है, फ्रेग्रेंस आ रही है जो कि सेक्सुअल एनवायरनमेंट में होती है, वैसे आपको फ्रेग्रेंस आ रही है, तो ये जो सारी चीजें हैं ये आपके लॉजिकल ब्रेन में जाती है और सेक्सुअल थॉट्स क्रिएट होती है। और ये sexual thoughts sexual feelings create करती है लिम्बिक सिस्टम के अंदर। ये आपके पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करता है नाइट्रिक ऑक्साइड, और पेनिस का साइज बढ़ जाता है। तो दोस्तों ये पूरी साइंटिफिक मैकेनिज्म है जिस मैकेनिज्म से पेनिस का साइज बढ़ता है। तो दोस्तों इस चीज को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कीजिएगा। जो सिल्डेनाफिल टैबलेट आती है एक, जो पेनिस के जिनके Erectile dysfunctions की प्रॉब्लम होती है, जिनके ling me tanav की कमी होती है, दोस्तों ज्यादातर जो Erectile dysfunction है वो साइकोलॉजिकल होता है। साइकोलॉजिकल कैसे कि जब भी हम अंडर स्ट्रेस होते हैं, जब भी स्ट्रेस होते हैं, दिमाग में ओवर थिंकिंग चल रही होती है, तो हमारे अंदर जो सेक्सुअल थॉट्स है उनके साथ साथ हमारा जो ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम है उसमें पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम भी होता है। ये जो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है ये जब स्टिमुलेट होता है तो इससे पेनिस का साइज कम हो जाता है, जो इरेक्शन है उसकी प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है। तो जब भी हम अंडर स्ट्रेस होते हैं, अंडर स्ट्रेस वाला है, जैसे यहाँ पर ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का एक तो पार्ट है पैरासिम्पैथेटिक, वैसे ही सिंपैथेटिक होता है। सिंपैथेटिक इरेक्शन उससे डाउन हो जाता है और उससे जैसे ही डाउन होता है इरेक्शंस की प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो उस स्थिति में जो सेक्स की टैबलेट्स आती है, वो बहुत सारे लोग हैं वो सेक्स की टैबलेट्स यूज करते हैं। वो दरअसल क्या होती है, वो नाइट्रिक ऑक्साइड को रिलीज कर देती है, जिससे इस स्मूथ मसल्स रिलैक्स होती है और इन पाइप्स के अंदर नेगेटिव प्रेशर क्रिएट होता है और ब्लड इसके अंदर एंटर हो जाता है। तो जैसे ब्लड एंटर होता है पेनिस का साइज बढ़ जाता है। इरेक्शन की जो ज्यादातर प्रॉब्लम्स है वो साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स होती है, वो फिजिकल प्रॉब्लम्स नहीं है। तो दोस्तों ये पूरी मैकेनिज्म है जो ये एक्सप्लेन करती है कि लिंग का साइज कैसे बढ़ता है। उम्मीद करता हूं आपको ये पूरा प्रोसेस, ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।